वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी कॉंग्रेस प्रत्याशी लोगों से ये कहकर मद्दान कराने की अपील कह रहे हैं कि उन्हें विकारी समझकर ही वोट दे दिया जाएं अब उमिद्वार का ये अंदाज पूरे राज में चर्चा का विशेय बन गया है ये है टेहरी गडवाल की घंसाली विधानसवा सीट से अपना भाग आजमार है कॉंग्रेस प्रत्याशी धनिलार शा जो अपने इलाके में अलगी अंदाज में वोट मांग रहे हैं भीक के रूप में वोट मांग रहे हैं धीनलान मद्दाताओं से और भी काफी कुछ बाते कर रहे हैं वो घरगर जाकर लोगों से कह रहे हैं कि मुझे आपसे पूरी मीद है कि इस बार आप मुझे विधानसवा जरूर भेजेंगे अगर आप मुझे वोट नहीं दे सकते हैं तो मेरे हारने के बाद अर्थी पर एक एक लकड़ी जरूर डाल देना धनिलाल शा जो सिंप्ति कार्ड खेल रहे हैं उसका फाइदा उठानेंगे या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा फिलाल तो हम आपको उत्राखंड की थोड़ी जानकारी देते हैं सत्तर सीटो वाली उत्राखंड विधानसवा का कारिकाल 23 मार्ट 2022 को खतम हो रहा है यहां कॉंग्रेस बीजेपी के साथ साथ आम आदनी पार्टी बसपा और छोटे-छोटे कई दल अपनी किस्मत आजमाने में लगे हैं हाला कि बीजेपी के लिए उत्राखंड चुनाओ सबसे आदा चुनाओती पूर्ण भना हुआ है क्योंकि यहां दो दशक से हर पान साल में सत्ता बदलनी की परंपरा चली आ रही है ऐसे में कॉंग्रेस पूरी उमीद कर रही है कि वह सत्ता पे वापस आए वहीं बीजेपी उत्राखंड में सत्ता परिवर्तन के मिथक को तोड़ने में जुटी है पिछले चुनाओ की बात करें तो उत्राखंड में 2017 में हुए विधानसवा चुनाओ में बीजेपी ने 57 सीटे जीते थी और प्रचंड बहुमत के साथ अपनी सरकार बनाई थी जबकि विपक्षिदल कॉंग्रेस को 11 सीटे मिल चुकी है तब इवेंदर सिंग रावत मुख्य मंतरी बने थे लेकिन 4 साल के बाद ही उन्हें हटा कर बिजेपी ने तीरत सिंग रावत को una Friends चौपी लेकिन कुछी महिनों में तीरत सिंग रावत की जगा पुषपगर सिंग धामी को उत्राखंड का मुख्य मंतरी बनाई यानि तीन मुख मंत्री चेंज हो गए तो देखना होगा कि यहां की राजनीती में इस बार क्या उच्छलकूद बस्ती है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी कवर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताई और असी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे हैं वीके न्यूज राश्ट के राज़ूर आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूज चानल वीके न्यूज राश्ट के नार्ब